वेलकम मित्रों, इस वीडियो में हम लोग केवल दो क्वेश्चन पर विचार करेंगे। पहला, फ्लोटिंग हेड heat exchanger को फ्लोटिंग हेड क्यों कहते हैं, तथा दूसरा क्वेश्चन है फ्लोटिंग हेड heat exchanger में कितने गैस्केट लगते हैं। साथ ही फ्रेशर व्यूअर्स के लिए थोड़ा बहुत प्रकाश heat exchanger के टाइप पर भी डालेंगे। Now video is being started. तो सबसे पहले देखते हैं कि heat exchanger क्या है। मित्रों, heat exchanger एक ऐसा उपक्रम है जो एक माध्यम के ऊष्मा ऊर्जा को लेकर किसी अन्य माध्यम को देता है, और सरल शब्दों में इसको कह सकते हैं कि heat exchanger किसी दो माध्यमों के बीच ऊष्मा का आदान प्रदान करने वाला एक उपक्रम है, इक्विपमेंट है। चलो इसको एक उदाहरण के द्वारा और अच्छा से समझ लेते हैं। मान लीजिए इस सेल के अंदर एक फ्लूइड है जिसका तापमान 20 डिग्री सी है, यानी 20 डिग्री सी। इस सेल से होकर एक tube जा रही है। इस tube के अंदर एक फ्लूइड भी जा रहा है जिसका तापमान 100 डिग्री है। मित्रों, स्वाभाविक रूप से हम जानते हैं ऊष्मा ज़्यादा तापमान से कम तापमान की तरफ जाती है, इसलिए tube से ऊष्मा निकलकर सेल वाले फ्लूइड की तरफ जाने लगेगी, क्योंकि सेल फ्लूइड का तापमान कम है, 20 डिग्री सी है, और tube फ्लूइड का तापमान ज़्यादा है, 100 डिग्री सी है। ध्यान देने वाली बात है मित्रों, इस ऊष्मा आदान प्रदान में सेल फ्लूइड और tube फ्लूइड आपस में मिक्स नहीं होते हैं और ऊष्मा का आदान प्रदान ट्यूब्स के दीवारों के माध्यम से होता है। तो यही है मित्रों heat exchanger की समझ। अब हम लोग heat exchanger के types को देखते हैं, जिसे इंटरव्यू में बहुत पूछा जाता है। heat exchanger मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। पहला है shell and tube heat exchanger, दूसरा है प्लेट्स heat exchanger, तीसरा है डबल पाइप heat exchanger और चौथा है मित्रों फिन फैन heat exchanger. मित्रों, ऊपर जो पहला है shell and tube heat exchanger, इसके भी अलग से चार प्रकार होते हैं।
इसका पहला है fixed tube sheet heat exchanger, जिसको आई टाइप heat exchanger के नाम से भी जाना जाता है। यानी कि इसके जो दोनों ट्यूब्स होते हैं, tube शीट, यह फिक्स होते हैं सेल के साथ। दूसरा है यू बंडल heat exchanger, इसको यू टाइप heat exchanger के नाम से भी जाना जाता है। तीसरा है फ्लोटिंग हेड heat exchanger, यानी कि इसका एक tube शीट फ्लोटिंग करता रहता है, यानी कि सेल के साथ इसको बोल्टिंग नहीं किया रहता है। और चौथा है केटल टाइप heat exchanger, जिसको रीबॉयलर भी कहा जाता है। तो इस प्रकार मित्रों, आप इंटरव्यू में क्लाइंट को heat exchanger के टाइप को आराम से और कम समय में बता सकते हैं। अब हम लोग फ्लोटिंग हेड heat exchanger के पार्ट्स के बारे में और उनके थोड़ा बहुत काम की बात कर लेते हैं। मित्रों, चित्र में जिस पर एरो चमक रहा है उसको डिस्ट्रीब्यूटर कहते हैं। इसके माध्यम से ट्यूब्स के अंदर फ्लूइड आता जाता है। इसमें दो नोजल्स हैं, एक इनलेट है तथा दूसरा आउटलेट है। इन्हीं नोजल्स से tube साइड फ्लूइड आता जाता है। कभी-कभी डिस्ट्रीब्यूटर के बदले चैनल हेड भी लगाया जाता है। इन दोनों का काम एक ही है, अंतर बस इतना है कि चैनल हेड में चैनल कवर होता है, जबकि डिस्ट्रीब्यूटर में कवर नहीं होता है। अगला पार्ट्स है tube सीट, जो दोनों साइड में होता है। Tube सीट ट्यूब्स बंडल को एक दृढ़ता प्रदान करता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट्स है बेफल्स प्लेट। ध्यान से देखें, इस चित्र में बेफल प्लेट छः दिखाए गए हैं, यानी कि सिक्स है बेफल प्लेट इस चित्र में। बेफल प्लेट्स tube बंडल को दृढ़ता प्रदान करने के साथ-साथ ये सेल साइड के फ्लूइड्स के फ्लो को फैल कर जाने में भी मदद करता है। अगला पार्ट्स है split ring. Split ring floating head को फ्लोटिंग tube शीट के साथ बांध कर रखता है। नेक्स्ट पार्ट्स है स्पेसर।
तो इसका क्या काम है भाई? मित्रों, स्पेसर का कोई काम नहीं होता है, लेकिन जब heat exchanger का हाइड्रो टेस्ट किया जाता है तो स्पेसर को निकाल कर इसके जगह टेस्ट रिंग लगा दिया जाता है। नेक्स्ट पार्ट्स फ्लोटिंग हेड, यह फ्लोटिंग tube सीट के साथ लगा रहता है, जिससे होकर tube साइड फ्लूइड आता जाता रहता है। अगला पार्ट्स है मित्रों back cover. Back cover shell के साथ लगा रहता है, जिसमें सेल साइड फ्लूइड प्रवाहित होता है। नेक्स्ट पार्ट है सेल और इसके नोजल्स तथा जिस पर सेल टिका हुआ है उसको सैडल सपोर्ट कहते हैं। इन सब के अलावा गैस्केट भी इसके पार्ट्स होते हैं तथा गैस्केट का काम लीक्स को बंद करना होता है। अब हम लोग फ्लोटिंग हेड heat exchanger में लगे हुए गैस्केट की संख्या को भी फटाफट गिन लेते हैं। चित्र में पहला गैस्केट को देखें जो डिस्ट्रीब्यूटर और tube सीट के साथ लग रहा है। दूसरा गैस्केट tube सीट और सेल के साथ लगेगा। तीसरा गैस्केट फ्लोटिंग tube सीट और फ्लोटिंग हेड के बीच लगेगा। चौथा गैस्केट सेल तथा बैक कवर के साथ लगेगा। इस प्रकार हम लोगों ने देखा फ्लोटिंग हेड heat exchanger में चार गैस्केट लग रहा है, परंतु परंतु मित्रों जब डिस्ट्रीब्यूटर की जगह चैनल हेड लगाना पड़ता है तो एक गैस्केट चैनल हेड और चैनल कवर के साथ भी लगाना पड़ता है। अतः जब फ्लोटिंग हेड heat exchanger में चैनल हेड लगा हो तो पाँच गैस्केट की जरूरत पड़ती है। इसको हमेशा याद रखें कि चैनल हेड रहेगा तो पाँच गैस्केट लगेगा और चैनल हेड के बदले अगर डिस्ट्रीब्यूटर लगाते हैं तो चार गैस्केट ही लगता है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, फ्लोटिंग हेड heat exchanger को फ्लोटिंग हेड क्यों कहते हैं? चित्र को ध्यान से देखें, इसमें दो tube सीट हैं। एक tube सीट डिस्ट्रीब्यूटर के तरफ है जिसको फ्रंट tube सीट कहा जाता है। दूसरा tube सीट फ्लोटिंग हेड के तरफ है, इसको रियर tube सीट कहा जाता है। फ्रंट tube सीट सेल के साथ बोल्टिंग होता है, अर्थात यह सेल के साथ फिक्स होता है, परंतु रियर tube सीट यानी फ्लोटिंग हेड के तरफ वाला tube सीट सेल के साथ बोल्टिंग नहीं होता है, अर्थात यह सेल से फ्री होता है।
Shell से फ्री होने के कारण यदि अधिक टेम्परेचर के कारण इसमें थर्मल एक्सपेंशन होता है तो tube बंडल पर ज़्यादा कुप्रभाव नहीं पड़ेगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इसका रियर tube सीट फ्लोटिंग के लिए स्वतंत्र होता है, इसलिए इस प्रकार के heat exchanger को फ्लोटिंग हेड heat exchanger कहा जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।